विंडोज़ 10 laptop या computer में किसी भी फोल्डर के data को हाइड कैसे करते हैं। ये दिस पीसी है, यहाँ पर ये म्यूजिक फोल्डर है, इसके अंदर ये data है। यहाँ पर एक बात मैं पहले बता देता हूँ, ये जो data आप देख रहे हैं ये म्यूजिक फोल्डर के अंदर है, लेकिन ये जो न्यू फोल्डर आप देख रहे हैं ये म्यूजिक फोल्डर के अंदर फोल्डर है। तो अगर इसके अंदर कोई data है तो वो म्यूजिक फोल्डर के अंदर नहीं होता है, बल्कि ये इस फोल्डर के अंदर वो data होता है। तो अगर आप सिर्फ म्यूजिक फोल्डर को हाइड करेंगे तो इसके अंदर ये data हाइड होएगा, लेकिन अगर आप म्यूजिक फोल्डर के अंदर सब फोल्डर को भी हाइड करेंगे तो इसके अंदर के सभी data, फोल्डर और ये data सभी हाइड होंगे। मैं आगे बताऊंगा इसको। तो समझ लीजिए इस फोल्डर को मुझे हाइड करना है, तो आपको यहाँ म्यूजिक पर राइट क्लिक करना है, यहाँ प्रॉपर्टी पर क्लिक करना है, यहाँ हिडन का ऑप्शन है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ अप्लाई पर क्लिक करना है। अब देखिए ये वही पूछ रहा है कि इस म्यूजिक फोल्डर के अंदर जो सब फोल्डर है आप उन्हें भी हाइड करना चाहते हैं या नहीं। तो अगर आप इसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर के फोल्डर हाइड नहीं होंगे, तो इसलिए इसे आप यहाँ क्लिक रहने दीजिए। तो इसके अंदर के सभी फोल्डर, फाइल, डॉक्यूमेंट सब हाइड हो जाएंगे। अब आपको यहाँ ओके पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ ओके पर क्लिक करना है। कई computer और laptop होते हैं जिसमें ये एक बार में हाइड नहीं होते हैं, तो इसे दोबारा करना पड़ता है। तो इसको चेक कर लीजिए, हाइड हो गया है। अगर ये हाइड नहीं हुआ है तो आप इसी प्रोसेस को दोबारा कीजिए, प्रॉपर्टी पर क्लिक कीजिएगा और इसे यहाँ से वापस हाइड कीजिएगा। तो अब आप इसे ओपन करेंगे, दिस फोल्डर इज एम्प्टी। इस म्यूजिक फोल्डर में अब कुछ भी नहीं है, मतलब इसके सभी data हाइड हो गए हैं। अब कोई भी इस फोल्डर को ओपन करेगा उसे कुछ भी नहीं मिलेगा। अब इस data को अगर आप वापस देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ सर्च बार में फाइल एक्सप्लोरर सर्च करना है। अगर फाइल एक्सप्लोरर यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है तो आप यहाँ पर सर्च कर लीजिए, इसे ओपन कीजिए, फाइल एक्सप्लोरर। आपको यहाँ व्यू पर क्लिक करना है, यहाँ ऑप्शन पर क्लिक करना है, change folder and search option पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको व्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पर देखिए show hidden file folder and drive, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ अप्लाई पर क्लिक करना है, इसके बाद ओके पर क्लिक करना है। इस प्रक्रिया को आपको दोबारा करना होगा क्योंकि एक बार में शो नहीं होएगा। आप यहाँ म्यूजिक पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए दिस फोल्डर इज एम्प्टी, इसलिए आपको जो है इसे वापस करना है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा ये दिस पीसी है। तब वापस आप इसे फाइल एक्सप्लोरर को ओपन कीजिए, यहाँ पर देखिए फाइल एक्सप्लोरर लिखा हुआ है। अब आपको यहाँ व्यू पर क्लिक करना है, ऑप्शन पर क्लिक करना है, change folder and search option पर क्लिक करना है, यहाँ व्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पर अभी क्लिक नहीं हुआ है, आप वापस यहाँ क्लिक कीजिए, अप्लाई पर क्लिक कीजिए और ओके पर क्लिक कीजिए। अब आप देखेंगे तो ये जो है दिखाई देगा, आप यहाँ देख सकते हैं ये दिखाई दे रहा है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं म्यूजिक फोल्डर है। आप इसे जब भी ओपन करेंगे ये दिखाई देगा, लेकिन ये हल्का धुंधला दिखाई दे रहा है क्योंकि ये अभी भी लॉक्ड है।
लेकिन ये आप कभी भी आप देख सकते हैं। जब भी आप इसे ओपन करेंगे आप इसे देख सकते हैं इस तरह से। अगर आप इसे वापस लॉक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करना है। इसके बाद आपको यहाँ व्यू पर क्लिक करना है। आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, फाइल एक्सप्लोरर यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा, दिस पीसी नहीं। यहाँ व्यू पर क्लिक कीजिए, ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, change folder and search option पर क्लिक कीजिए, यहाँ व्यू पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको don't show hidden file folder and drive, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद अप्लाई पर क्लिक करना है, इसके बाद ओके पर क्लिक करना है। लेकिन अभी भी ये हाइड नहीं हुआ है, आप चाहें तो यहाँ देख सकते हैं। आप यहाँ पर क्लिक कीजिए, ये देखिए अभी भी ये हाइड नहीं हुआ है, तो इसलिए आपको वापस वही करना है। आप यहाँ पर बैक जाएंगे तो फाइल एक्सप्लोरर वापस आ जाता है। अगर यहाँ फाइल एक्सप्लोरर नहीं है तो आप यहाँ से वापस फाइल एक्सप्लोरर को ओपन कीजिएगा। वापस आपको यहाँ व्यू पर क्लिक करना है, ऑप्शन पर क्लिक करना है, change folder and search option पर क्लिक करना है, यहाँ व्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पे ये अभी तक हुआ नहीं है, आपको वापस यहाँ क्लिक करना है डोंट शो हिडन फाइल पर, इसके बाद अप्लाई पर क्लिक करना है, इसके बाद ओके पर क्लिक करना है। अब आप इसे ओपन करेंगे तो ये फिर से हाइड हो गया है। तो यहाँ पर ध्यान देना है कि इसको हाइड करने के लिए दोबारा दो बार करना पड़ता है। फर्स्ट टाइम एक बार में हाइड हो जाता है, लेकिन दोबारा दो बार करना पड़ता है और इसे शो करने के लिए भी दो बार करना पड़ता है। मतलब फाइल एक्सप्लोरर से जो प्रोसेस है उसे दो बार करना पड़ता है। इस बात का ध्यान आप ज़रूर दीजिएगा। तो अब ये फोल्डर वापस से हाइड हो गया है इस तरह से। अगर आप इसके हिडन को रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ पर राइट क्लिक कीजिए, प्रॉपर्टी पर क्लिक कीजिए, यहाँ हिडन को अनचेक कीजिए, अप्लाई पर क्लिक कीजिए, ओके पर क्लिक कीजिए, यहाँ ओके पर क्लिक कीजिए। अब आप इसे ओपन कीजिए तो इस तरह से क्लियर में दिखता है, मतलब अब ये फाइल हिडन नहीं है। तो इस तरह से आप किसी भी फोल्डर के डेटा को हाइड कर सकते हैं, अनहाइड कर सकते हैं और फोल्डर के हिडन डेटा को देख सकते हैं।